Jai Jagannath दोस्तों, ये Chiinmayya Kumar Dash आप लोगों को स्वागत कर रहा है इस चैनल में। जय जगन्नाथ। आज हम आलोचना करेंगे कार्तिक माह का क्या गुरुत्व है, कार्तिक मासର ଗୁରୁତ୍ୱ କଣ, କାର୍ତ୍ତିକ ମାସରେ କଣ ଲାଭ ହୋଇଥାଏ, କଣ କରିବା ଉଚିତ। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। कार्तिक रास में क्या दान करना चाहिए? आपको पता है होगा कि कार्तिक माह में राशि का यानी तिल का दान करना चाहिए। कार्तिक मास रे राशि दान करवा उचित। और स्नान कहाँ करना चाहिए? स्नान नदी में करना चाहिए। अगर नदी पास में नहीं है तो क्या करें? हर किसी के पास नदी तो बहुत नहीं है, तो ये काम किया जा सकता है। जिस बाल्टी में आप पानी लेकर नहाने जाते हैं या जिस जगह में पानी लेकर आप नहाने जाते हैं, वहीं वहीं उस जगह पर आप सुमरन करें माता गंगा को और उस पानी में आवाहन करें माता गंगा को। आप मंत्र भी पढ़ सकते हैं या आप सीधे भी बोल सकते हैं, हे माता गंगा आप इस पानी में पधारिए। तीन बार इसको बोलना है, ठीक है। ତ ଯଦି ଆପଣମାନେ ନଦୀରେ ଗାଧେଇ ପାରୁନାହାନ୍ତି, ପାଖରେ ନଦୀ ନାହିଁ, ତେବେ କ'ଣ କରିବେ ନା ଯେଉଁ ଜାଗାରେ ନେଇକରି ପାଣି ଆପଣ ଗାଧଉଛନ୍ତି ସେହି ଜାଗାରେ ଆପଣ ଗଙ୍ଗା ଦେବୀଙ୍କୁ ସ୍ମରଣ କରିପାରନ୍ତି। ହେ ଗଙ୍ଗା ମାତା, ଏହି ଜଳ ମଧ୍ୟକୁ ପ୍ରବେଶ କରନ୍ତୁ। ଏଇଭଳି ଭାବରେ ତିନିଥର ଆପଣ କହି ଗଙ୍ଗା ମାତାଙ୍କୁ ସ୍ମରଣ କରନ୍ତୁ ଏବଂ ଗଙ୍ଗା ଦେବୀ ସୂକ୍ଷ୍ମ ରୂପରେ ସେଇ ଜଳ ମଧ୍ୟରେ ପ୍ରବେଶ କରିଥାନ୍ତି। ତେବେ ଆପଣ ଗଙ୍ଗା ଜଳରେ ସ୍ନାନ କଲେ। ନଚେତ୍ ମନ୍ତ୍ର ମଧ୍ୟ, ସଂସ୍କୃତ ମନ୍ତ୍ର ମଧ୍ୟ ପଢ଼ିପାରନ୍ତି। गंगा देव गंगा सरितत्रासत, इस मंत्र को आप तीन बार पढ़ना है और गंगा देवी को सुमरना करना है और इस जल में प्रवेश करने के लिए उनको अनुरोध करना है, पुकारना है, ठीक है। तो ये हो गया आपका गंगा जल और इसके बाद आप इस, इसमें स्नान कर सकते हैं।
तो और क्या करना चाहिए? किस पत्ते में खाने से मोक्ष प्रदान करता है? हमारा संस्कृति में यह लिखा है कि पलाश पत्र में इस माह में खाने से मोक्ष मिलता है। ପଳାଶ ପତ୍ରରେ ଭୋଜନ କରିବା ଦ୍ୱାରା ମୋକ୍ଷ ପ୍ରାପ୍ତି ହୋଇଥାଏ ବୋଲି kartik mahatmya କହିଥାଏ। फिर देखते हैं कि इस समय अगर हम शाम के समय तिल का तेल में दीप जलाए, किसके नाम? भगवान श्री हरि और नारायण के नाम में शाम के समय या संध्या समय तो तिल का दीप जलाए तो क्या होगा इससे? तो इससे ये होगा कि हमें लक्ष्मी, माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद प्राप्त होगा। तो माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होगा तो हमारा घर धन संपत्ति में भर जाएगा और हमारा भाग्य भी खुल जाएगा। ठीक है, तो इस माह में क्या खाना नहीं चाहिए? ଏ ମାସରେ କଣ ଖାଇବା ଉଚିତ ନୁହେଁ? बैंगन तथा करेला। ଏ ମାସରେ ବାଇଗଣ ଏବଂ କଲରା ଖାଇବା ଉଚିତ ନୁହେଁ। तो इस माह में एक भीष्म पंचक व्रत किया जाता है। ଏହି ମାସରେ ଭୀଷ୍ମ ପଞ୍ଚକ ବ୍ରତ କରାଯାଇଥାଏ। कहाँ से कहाँ तक? कार्तिक शुक्ल पक्ष एकादशी से लेकर पूर्णिमा तक व्रत को भीष्म पंचक व्रत कहा जाता है। कार्तिक शुक्ल पक्ष एकादशी ଠାରୁ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଭୀଷ୍ମ ପଞ୍ଚକ ପାଳନ କରାଯାଇଥାଏ। जो यह व्रत पालन करता है उसका क्या होता है, लाभ क्या होता है? महापातक नाशकारी ये व्रत होता है, महापातक नाशकारी होता है। और क्या लाभ होता है? निसंतान व्यक्ति सपत्नीक इस व्रत करने से संतान प्राप्ति होता है। ବିବାହ କରିଥିବା ଦମ୍ପତିଙ୍କର ଯଦି ସନ୍ତାନ ହେଉନଥାଏ ତେବେ ଏହି ବ୍ରତ ପାଳନ କରିବା ଦ୍ୱାରା ସ୍ୱାମୀ ସ୍ତ୍ରୀ ଦୁଇ ଜଣ ଯାକ ଏହି ବ୍ରତ ପାଳନ କରିବା ଦ୍ୱାରା ସନ୍ତାନ ପ୍ରାପ୍ତି ମଧ୍ୟ ହୋଇଥାଏ। ठीक है, तो ये था kartik mah का गुरुत्व और महिमा। आप लोगों को अनुरोध है कि इसे अपने पास ही सीमित न रखकर दूसरों को शेयर जरूर करें। तो ये ଥିଲା କାର୍ତ୍ତିକ ମାସର।